डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स जो अल्ट्रासोनिक टेस्ट का है। अभी तक हमने बहुत सारे चैप्टर डिस्कस कर लिए हैं। हमने पूरा का पूरा रेडियोग्राफी टेस्ट का सीरीज फिनिश किया है, हमने पूरा का पूरा Magnetic particle टेस्ट का सीरीज फिनिश किया है, हमने पूरा का पूरा डाई पेनेट्रेंट टेस्ट का सीरीज फिनिश किया है। अभी हम लोग अल्ट्रासोनिक टेस्ट में हम एंटर हो रहे हैं। वैसे हमने बहुत सारा इसमें भी चैप्टर नंबर फाइव तक फिनिश कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स। जो चैप्टर नंबर सिक्स है वो attenuation, acoustic impedance and resonance. ये चैप्टर क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जब आप कोई कंपनी में इंटरव्यू देने जाएंगे और जब आप इंटरव्यू दे, देने के टाइम पे आपको पूछ लेगा कोई इंटरव्यूअर के Acoustic Impedance क्या है, ठीक है, एटेन्यूएशन क्या है, what is the meaning of attenuation, आप एटेन्यूएशन का थियरी के बारे में क्या समझते हैं, what is the near zone, near zone क्या है, नियर जोन में हम क्यों डिसकंटिन्यूटी नहीं पकड़ सकते हैं, उसका रीजन क्या है, what is the reason. ये बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आएंगे तब कंफ्यूज हो जाएंगे। इसके लिए ये चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग लेवल टू भी करने जाते हैं उसके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन जो लोग लेवल थ्री करने जाते हैं उसके लिए ये चैप्टर में से भी बहुत सारे क्वेश्चन आंसर किए जाते हैं। मैं एक कंक्लूजन के ऊपर भी इसमें आपको एक थोड़ा क्वेश्चन आंसर भी देगा ताकि आपको समझ में आए कि उसका कंक्लूजन क्या निकलता है। फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा तो नियर जोन में क्या इफेक्ट होगा, अगर मेरा ट्रांसड्यूसर का डाया बढ़ जाएगा तो नियर जोन में इफेक्ट क्या होगा, अगर मेरा ट्रांसड्यूसर का डाया बढ़ जाएगा तो थीटा के ऊपर क्या इफेक्ट होगा। तो जो बीम स्प्रेड है वो थियरी के ऊपर भी इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आने का चांसेस है। इसके लिए ये चैप्टर आपको जनरली परफेक्ट करना चाहिए। मैं तो बोलता हूं दो से तीन बार घुमा घुमा के उस ये चैप्टर को रगड़ा जाए, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे chapter number six attenuation, acoustic impedance and resonance के बारे में। ऑलरेडी हमने डिस्कस कर दिया है चैप्टर नंबर वन के बारे में। चैप्टर नंबर जो वन है वो बहुत इंपॉर्टेंट था, जिसमें हमने डिस्कस किया कि भाई लेवल वन का ड्यूटी क्या है, लेवल टू का ड्यूटी क्या है, लेवल थ्री का ड्यूटी क्या है, उसके बारे में पूरा डेप्थ में हमने डिस्कस किया। ओके, इसके बाद सर्टिफिकेट कैसे आते हैं, ट्रेनिंग कैसे लिया जाता है, कितने आवर्स का ट्रेनिंग होता है, अल्ट्रासोनिक टेस्ट जो है उसमें कितना ट्रेनिंग होता है, और रेडियोग्राफी टेस्ट है उसमें कितना ट्रेनिंग होता है। टोटल सोलह टाइप के NDT method है। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट में टोटल सोलह टाइप के NDT method है। जनरली हम लोगों को तो खाली P T, M T, R T, U T, V T generally पांच छह method के बारे में हम लोग जानते हैं, लेकिन एक्चुअली देखा जाए तो सोलह method है। वो हम पूरा का पूरा डेप्थ में डिस्कस किया, क्या क्या method के नाम के साथ, उसके टेक्निक के साथ, और कौन सी टेक्निक्स में कितना ट्रेनिंग लेना चाहिए, कितना क्लासरूम ट्रेनिंग होता है, सर्टिफिकेट आता है तो कैसे होता है, आपका नियर विजन, आंखों का near vision certification, near vision कैसा होना चाहिए, आपका कलर ब्लाइंडनेस जो है वो, ये चार्ट जो है हमारा इशिहरा चार्ट, वो चार्ट कैसे रीड करना है, वो करने के टाइम पे आपको कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है, आंखों में कलर ब्लाइंडनेस है कि नहीं है, वो सब चीज़ पूरा का पूरा हमने डेप्थ में डिस्कस किया, ठीक है। तो आइए मेरे दोस्तों, आज हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट करते हैं। ऑलरेडी चैप्टर नंबर टू में भी हमने प्रिंसिपल के बारे में डिस्कस कर लिया। वाइब्रेशन प्रिंसिपल किसके ऊपर काम करता है? Vibration principle. इतना वाइब्रेट करो तो कि वो वाइब्रेशन किसमें घुसे, मटेरियल के अंदर घुसे, जहां पे डिसकंटिन्यूटी हो वहां से वो रिटर्न आए हमारे वेव्स, और वो रिटर्न जो रिटर्न आते हैं ना उसको हमको मशीन के अंदर पकड़ लेना है, और हम पकड़ेंगे तुरंत पता चल जाएगा हाँ यहाँ पे कुछ ना कुछ मटेरियल में कांड है, ठीक है। तो ये भी हमने पूरा समझा। ओके, हम लोग ये फंडा याद रखो, बीस साइकिल पर सेकंड, कितना, बीस साइकिल पर सेकंड से लेके बीस हजार cycle पर सेकंड, इतना ही हम लोग क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं।
Cycle per second.
साउंड एनर्जी हम इतना ही सुन सकते हैं। तो इसके और ज्यादा अगर एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे और ज्यादा वाइब्रेशन करेंगे तो वो वाइब्रेशन है वो यूज किसमें होगा, अल्ट्रासाउंड में यूज होगा, और वही अल्ट्रासाउंड का यूज करके हम लोग अल्ट्रासोनिक testing करेंगे, ठीक है। जनरली होता है ना, पियानो वायर हमारे पास होता है ना, पियानो वायर जो वायर रहते हैं ना, पियानो वायर कैसा होता है, ऐसा करके होता है ना, जो भी आप समझो एक दो तीन चार पांच ऐसे बहुत सारे तार जुड़े होते हैं पियानो वायर, राइट। तो पियानो वायर का ऐसे तंबूरा बजाते हैं ना, क्या बोलते हैं, Guitar.
Guitar. Guitar.
हाँ, नया नया लैंग्वेज गिटार, नया तो नहीं है पुराना ही है गिटार। गिटार बजाते हैं तो उसके वायर जो है वो वाइब्रेट होता रहता है, और वो जो वाइब्रेशन है वो कितना होता है, Four thousand one hundred cycle per second.
Four thousand one hundred.
कुछ लोग है ना साइकिल पर सेकंड की जगह हर्ट्स लिख देते हैं, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे भी हर्ट्स लिख देते हैं। यहाँ पे बीस हर्ट्स से लेके बीस हजार बीस हजार हर्ट्स, ठीक है। हर्ट्स एक बड़ा उसने कुल्ले टिका के रखे हैं, अमेरिकन आदमी था, तो जो भी है हमें क्या लेना देना, ठीक है। हम लोग साइकिल पर सेकंड बोलो या फिर हर्ट्स बोलो, हमें क्या मतलब है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग उसको यूनिट को लगाएंगे, ठीक है। तो गिटार जो है four thousand one hundred one second में इतना वाइब्रेट होगा, हमको शायद कम दिखे, शायद पहले स्टार्टिंग में धीरे धीरे वाइब्रेट होता है ना तो दिखता है, लेकिन फिर स्पीड पकड़ता है ना तो घंटा हमको कुछ दिखता नहीं है। हम लोगों को जो काम करना है वो बीस हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज ही हम लोग सुन सकते हैं। तो उससे आगे का जो फ्रीक्वेंसी है उसके और ज्यादा वाइब्रेशन है और ज्यादा अल्ट्रासाउंड है, उसमें हम एंटर होंगे और उसी को बोलते हैं अल्ट्रासाउंड। जनरली बोलते हैं ना दो मेगा हर्ट्ज, दो मेगा हर्ट्ज मतलब two into ten raise to six, मतलब छह मिंडी हो गया उतना हर्ट्ज, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ। तो नया कोई रॉकेट नहीं है इसमें, ठीक है। हम लोगों को बीस हजार हर्ट्ज से ज्यादा साउंड प्रोड्यूस करना है और वो साउंड के प्रिंसिपल के ऊपर हमको अल्ट्रासोनिक मशीन काम करवाना है और वही काम है वो अल्ट्रासोनिक प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है। वो आता था ना न्यूटन का लॉ, वो यहाँ से एक बॉल को मारेंगे तो फिर सब बीच बीच वाले लोग कुछ नहीं होंगे, वो थोड़ा थोड़ा ही वाइब्रेट होंगे, लेकिन लास्ट वाला ज्यादा होगा, राइट। वैसा ही फिर रिटर्न आएगा, फिर वो ये जाएगा, फिर ये वो जाएगा, फिर ये जाएगा, ऐसा करके न्यूटन का लॉ आता था ना, वैसा ही है, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। ये डिस्कस कर लिया हमने, डिस्कस किया चैप्टर नंबर थ्री में अल्ट्रासोनिक testing method के बारे में। दो Types के method है, कितने Types के? दो Types के, एक तो कॉन्टैक्ट testing और दूसरा कौन सा है, इमर्शन testing. ये दोनों हमने डिस्कस किया। Okay, pulse echo through transmission, वो सब चीज भी हमने पूरा डेप्थ में डिस्कस किया, तो इसमें भी हम पूरा कर लिया। ओके, Wave propagation, वो Wave propagation का थियरी भी मैंने करवाया। चार टाइप के वेव्स है, कितने टाइप के?
चार
चार टाइप के वेव्स है। पहला है longitudinal, दूसरा shear wave, तीसरा
longitudinal surface surface
surface wave, चौथा
plate wave
plate wave, ठीक है। ये सब चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी गुड, आपको याद है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है। आप बोलते रहो ऐसे, जागते रहो, सोने का नहीं। देखो चार टाइप के वेव्स है। नॉर्मल प्रोब में कौन सा वेव यूज होगा?
longitudinal
longitudinal, ठीक है। नॉर्मल प्रोब जो होता है ना, मैंने दिखाया था ना पिछली बार प्रैक्टिकल किया उसमें, नॉर्मल प्रोब में नॉर्मल, कुछ लोग प्रोब की जगह ट्रांसड्यूसर बोलते हैं, कुछ लोग ट्रांसड्यूसर की जगह और भी क्या बोलते हैं, pulse.
pulse
pulse pulse echo घुमाने के लिए क्या होता है, ट्रांसड्यूसर, इको,
हाँ probe
प्रोब, probe बोलते हैं ना, कुछ लोग प्रोब बोलते हैं, कुछ लोग ट्रांसड्यूसर बोलते हैं, ठीक है। नया कोई कोई लोग T R probe, normal probe, वो भी उसका अलग अलग नाम है, ठीक है। नया कोई रॉकेट नहीं है। ओके, इसमें ये लॉन्जिट्यूडनल वेव यूज होता है। अगर एंगल प्रोब है मेरे पास, एंगल ट्रांसड्यूसर है, तो कौन सा यूज होगा?
shear wave
Shear wave, shear wave use होगा, ठीक है। देखो देखा जाए तो लॉन्जिट्यूडनल वेव में समझो मेरे पास यहाँ पे एक ऐसा ट्रांसड्यूसर है, ठीक है। ये ट्रांसड्यूसर ऐसे मारेगा, मतलब यहाँ से अगर नॉर्मल है तो क्या होगा, ऐसे ऐसे वाइब्रेट होते आगे बढ़ेगा तो वो लॉन्जिट्यूडनल, लेकिन वो ऐसे ऐसे वाइब्रेट होते आगे बढ़ेगा तो वो शियर वेव है, ठीक है। तो ऐसा होता है, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। ओके, तो ये हमने डिस्कस कर लिया। Surface wave second critical angle पे जाएगा, उसका उसका क्या होगा,
surface wave
दो मीडियम है, यहां से आया, सॉरी मैं फिर से एक बार अच्छे से दिखा देता हूं। सेकंड क्रिटिकल एंगल, देखो ये यहाँ पे ये वाटर है, ठीक है, ये स्टील है, इसके नीचे ये स्टील है, ये इसके ऊपर ये वाटर है। समझो यहाँ पे मैंने ऐसा एंगल प्रोब मारा तो ऐसे करके यहाँ पे ऐसे दो वेव्स निकलेंगे। ये जो है वो लॉन्जिट्यूडनल वेव है, ये जो है वो शियर वेव है। लॉन्जिट्यूडनल वेव जो है वो ऐसे ऐसे वाइब्रेट होगा, लेकिन शियर वेव है वो परपेंडिकुलर वाइब्रेट होगा, वेव के परपेंडिकुलर, वो वेव के पैरेलल वाइब्रेट होते होते आगे बढ़ेगा, ठीक है, वो ऐसे ऐसे आगे बढ़ेगा, ठीक है।
वो ऐसे ऐसे।
ये हो गया। अभी यही चीज को अगर मैं सेकंड क्रिटिकल एंगल पे लेके जाऊं और थोड़ा एंगल में बढ़ा दूं तो यहाँ से लेके ये लॉन्जिट्यूडनल वेव शायद यहाँ पे हो जाए और शियर वेव शायद यहाँ पे हो जाए, ठीक है, शियर वेव शायद यहाँ पे हो जाए, लॉन्जिट्यूडनल वेव यह ऐसे निकल जाए ऊपर में, मतलब ये स्टील है, ये है वाटर या तो ऑयल समझो, वो दोनों के सरफेस जहां पे कांटेक्ट होता है वो कांटेक्ट के ऊपर बहेगा तो उसको कौन सा वेव बोलेंगे?
Surface wave.
Surface wave. Very good. एक सेकंड क्रिटिकल एंगल है, ठीक है, सेकंड क्रिटिकल एंगल है। फर्स्ट क्रिटिकल एंगल में नया कुछ नहीं है। यहाँ पे थोड़ा मैंने ऐसा मारा, ठीक है, लॉन्जिट्यूडनल वेव यहाँ पे जाएंगे, ये लॉन्जिट्यूडनल यहाँ पे अभी है, ये शियर वेव, ये है लॉन्जिट्यूडनल वेव, ठीक है, लेकिन लॉन्जिट्यूडनल वेव यहाँ पे रहेंगे और ये शियर वेव यहाँ पे रहेंगे, मतलब ये नब्बे डिग्री पे बनेगा लॉन्जिट्यूडनल, तो ये फर्स्ट क्रिटिकल एंगल है। तो ये सब चीज़ हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, तो अभी मुझे उसमें पढ़ना नहीं है। इसके बाद हमने डिस्कस किया couplant ultrasound energy and material characteristic, वो भी पूरा का पूरा डेप्थ में डिस्कस किया।
Material
कपलांट क्यों यूज करना है, कपलांट क्यों यूज करना है?
ताकि वाइब्रेशन सब जल्दी पहुंचे।
वाइब्रेशन मतलब जो एनर्जी है वो पा, पानी में थोड़ा जाएगा, ऑयल में जाएगा, लेकिन एयर है उसमें
नहीं जाए।
नहीं जाए।
नहीं ट्रांसमिट होगा। उसी की वजह से हम लोगों को कपलांट डालना बहुत जरूरी है, वो भी पूरा डेप्थ में हमने डिस्कस किया। तो आइए मेरे दोस्तों, आज हम चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट करते हैं, Attenuation, acoustic impedance and resonance के बारे में, ठीक है। तो हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विशाल Dhameliya, आप सभी का स्वागत करता हूं। हमारा यूट्यूब चैनल है Welding Knowledge. जिन लोगों को ये सब चीज चैप्टर चाहिए तो वहां पे यूट्यूब में पड़े हैं, और और भी डेप्थ में चैप्टर चाहिए वो हमारा मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइफ टाइम मेंबरशिप है, ऐसा कोई रॉकेट नहीं है, नहीं है, लाइफ टाइम मेंबरशिप। उसमें से आपको सी का पूरा सीरीज मिलेगा, आपको चैप्टर बाय चैप्टर समझाया हुआ, कोड का भी सीरीज पूरा मिलेगा आपको, और दूसरा मिलेगा आपको NDT का भी पूरा सीरीज मिलेगा, बहुत सारे क्वालिटी इंस्पेक्टर का भी पूरा सीरीज मिलेगा, पाइपिंग इंस्पेक्टर का पूरा सीरीज मिलेगा, Welding इंस्पेक्टर का सीरीज मिलेगा आपको, बाहर कुछ भी किधर भी जाने की जरूरत नहीं है, सीधा four ninety nine life time एक ही बार देना है आपको। जीमेल ड्राइव के अंदर मिलेगा, जीमेल ड्राइव से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो एक बहुत अच्छा यहाँ पे आपको चीज मिल जाएगा। ये कोई बिजनेस सेंटर जैसा नहीं है, ठीक है। हम लोग स्किल इंडिया के तौर पे काम कर रहे हैं। अगर यहाँ पे आप ट्रेनिंग लेने फेस टू फेस ऑफलाइन में अभी जैसे आप आए हैं वैसे लोग आएंगे तो उसको भी मोस्ट welcome. खाने का भी खाली आपके स्कोप में रहेगा, खाने का ही आपके स्कोप में रहेगा, बाकी सब का सब चीज हमारे स्कोप में। रहना भी आपको पैसा देना नहीं है, ट्रेनिंग में भी आपको पैसा देना नहीं है, खाना पकाना है तो गैस का भी आपको पैसा देना नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी बिल का भी आपको कुछ भी पैसा देना नहीं है। हम लोग स्किल इंडिया के तौर पर काम कर रहे हैं, इसके लिए आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। हाँ, खाना अगर आप पका सकते हो तो वेल एंड गुड, आप पका लो तो आपको थोड़ा सस्ते में बीस दस पंद्रह बीस रुपए में शायद पक जाएगा एक टाइम का, या पचास रुपए में मैक्सिमम, ऐसा समझो। बाकी आप बाहर होटल में खाना खाने जाओगे तो शायद सौ रुपया या डेढ़ सौ रुपया लगेगा, वो आपके स्कोप में है, ठीक है। खाना खाली आपके स्कोप में है, बाकी हमारे स्कोप में बाकी सब चीज रहेगा, ठीक है। ओके, तो attenuation, acoustic impedance and resonance, ठीक है। Is shown below, a beam of sound energy will spread out diversion diverge as it move through the specimen. Okay, अभी क्या होगा, अभी क्या होगा, जैसे ही हम लोग ट्रांसड्यूसर मटेरियल के अंदर घुसाएंगे, मटेरियल के ऊपर रखेंगे, समझो मेरा ये एक प्लेट है, ठीक है, ये मैं प्लेट दिखा रहा हूँ, ये प्लेट है। अभी मैं यहाँ पे ऐसा ट्रांसड्यूसर रखा, ठीक है, ये पीछे वायर का कनेक्शन है ऐसा समझो। अभी क्या होगा, यहाँ पे मैंने ऐसे रखा तो यहाँ से ऐसा सीधा ही वेव नहीं जाएगा भाई, बीम स्प्रेड होगा, बीम बड़ा बड़ा सा स्प्रे हो, स्प्रेड होगा। कैसे होगा, समझो मेरा एक स्टील का एक पार्ट है, ठीक है, उसका मुझे UT करना है, तो यहाँ पे मैं ऐसा एक ट्रांसड्यूसर घुसाएगा तो यहाँ से सीधा तो आएगा ही, लेकिन ऐसे भी जाएगा ना भाई, तो इसको बोलते हैं बीम स्प्रेड। बीम स्प्रेड होगा ऐसा। तो कितना स्प्रेड होगा उसके बारे में पिछले चैप्टर में हमने समझा था, बराबर है ना, पिछले चैप्टर में हमने पूरा डेप्थ में डिस्कस किया, तो इसमें मुझे पढ़ना नहीं है, लेकिन ये बीम स्प्रेड होगा, ठीक है, ये आपको समझना है। एज शोन बिलो, तो यहां पे बिलो दिखाया, beam of sound energy will spread out divergent as it moves through the specimen. Specimen के अंदर ही स्प्रेड होगा, ठीक है, फिर बाहर नहीं घुस जाएगा, बाहर नहीं निकल जाएगा। तो देखो यहाँ पे ये एक स्पेसिमेन है, यहाँ पे एक ट्रांसड्यूसर घुसाया हुआ है, यहाँ से ये सेंटर लाइन अब मैं ड्रॉ करूँ तो यहाँ पे ऐसा ऐसा बीम स्प्रेड होगा, ठीक है। ये बीम स्प्रेड समझो ऐसा, फॉर एग्जांपल के तौर पे half degree, half beam spread बारह डिग्री है, तो टोटल बीम स्प्रेड कितना होगा, बारह दूना चौबीस, डबल होगा।
चौबीस चौबीस
नया कोई रॉकेट नहीं है।
And and the intensity energy decreases with the distance away from the transducer and away from the center of the beam. अभी क्या होगा, इसका जो एनर्जी है वो भी डिक्रीज होते जाएगा। उसी की हम, मुझे क्यों समझाना है, मुझे एटेन्यूएशन समझाना है। एटेन्यूएशन का मतलब ही एनर्जी लॉस है, एनर्जी लॉस है। अदरवाइज तो ऐसा होता कि मैं सौ रुपया देता तो सौ का सौ रुपये का हंड्रेड काम होता। वो बोलते थे ना, एक पॉलिटिशियन कोई था कि मैं एक रुपया ऊपर से डालता हूं तो गरीब के पास कितना रुपया पहुंचता है, पच्चीस पैसा ही पहुंचता है, राइट। पचहत्तर पैसा बीच में कांड हो जाता है, बीच में करप्शन हो जाता है, राइट। तो ऐसा ही है यार, मैं अगर यहां से जितना एनर्जी दूं तो पूरा का पूरा एनर्जी मुझे रिटर्न मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। लेकिन पहला इको हमको एकदम हाइट वाला मिल रहा है, पता है ना, दूसरा इको उससे कम हाइट वाला मिलता है, तीसरा और कम हाइट वाला। हम लोग कैलिब्रेशन करते थे ना नॉर्मल प्रोब में, पहले ट्वेल्व पॉइंट फाइव, उसके बाद पच्चीस, उसके बाद थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, ऐसा ऐसा इको छोटे छोटे होते जाते थे। उसका रीजन क्या था? तो मेरे भाई उसका रीजन था attenuation, energy loss, energy loss होता जाता था। वही हमको समझना है। अभी देखो यहां पे ये लाइन क्या कहना चाहता है, जैसे ही आप ये सेंटर लाइन यहां से ऐसे दूर दूर जाते जाएंगे, ऐसे दूर दूर जाते जाएंगे, वैसे एनर्जी डाउन होता जाएगा। क्या होगा?
डाउन होगा, एनर्जी लॉस होगा।
कम हो जाएगा।
वाह, वेरी गुड, एनर्जी लॉस होगा। ओके, दूसरी बात, अगर मैं यहां से ऐसे ऊपर से ये इस साइड भी ऐसे ऐसे जाता जाएगा, वैसे भी एनर्जी लॉस होगा। इसके लिए ऐसा बोल रहा है, देखो इंटेंसिटी एनर्जी डिक्रीजेज, डिक्रीज होगा with distance away from the transducer, distance away from the transducer मतलब जैसे ही दूर जाते जाएंगे वैसे एनर्जी कम होता जाएगा, and away from the centre of the beam, तो ये सेंटर ऑफ the beam है उससे दूर ऐसे ऐसे अवे जाते जाएंगे वैसे भी एनर्जी लॉस होता जाएगा। वही तो लोचा है, समझे। और मैं आप आज को इसी बात के पॉइंट के ऊपर जाने वाला हूं कि ये जो एनर्जी लॉस है वो कैसे गिना जाए, थ्योरेटिकल कैसे गिना जाए। भाई आज तो आपको मैं समझाने के लिए समझ देगा, लेकिन बाद में फट जाएगी। जब लेवल थ्री के एग्जाम में बैठोगे ना तो आपको सीधा क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा, दो तीन एग्जाम्पल दे दिया जाएगा, तब फट जाएगी, समझे। इसके लिए मैं आपको इक्वेशन के ऊपर लेके जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ये आपको समझ गया। यहाँ पे ये जो है वो नियर जोन है। क्या है?
Near zone,
Near zone.
Near zone. तो लोग बोलते हैं कि भाई नियर जोन में मेरा डिसकंटिन्यूटी नहीं मिलता है, पता है ना, लोग बोलते हैं ना कि भाई छह एम एम में UT नहीं होता है, छह एम एम तक हम लोग UT परफेक्टली पता नहीं कर सकते हैं, कोई डिसकंटिन्यूटी। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन है मेरे भाई ये कचरा।
near
कौन?
near zone.
Near zone. Near zone में इंटेंसिटी है वो अनइवन होती है। अरे भाई समझो आप बीस मेगा बीस हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज, बीस हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक हम क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं। तो उतना ही हम सुन सकते हैं। तो वो तो हम चार पच्चीस पच्चीस मेगा हर्ट्ज की बात कर रहे हैं, हम लोग दस मेगा हर्ट्ज की बात कर रहे हैं, हम दो मेगा हर्ट्ज की बात कर रहे हैं। तो वो एनर्जी कितना वाइब्रेट होगा होगा हैं?
हम्म, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
तो अभी इतना एनर्जी अगर मैं मटेरियल में अंदर सीधा घुसाएगा तो मटेरियल भी, भी फट जाएगी ना। तो वो जो मटेरियल की फट जाएगी ना, उतना एरिया को बोलते हैं
Near zone.
Near
near zone, ठीक है। यहाँ पे देखो, मैं यहाँ पे कोई एक समझो ये दस मेगा हर्ट्ज का या पच्चीस मेगा हर्ट्ज का एक ट्रांसड्यूसर है। ट्रांसड्यूसर मतलब Probe, हाँ भूलने का नहीं, बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे यार हम तो प्रोब बोलते हैं, आप लोग यार ट्रांसड्यूसर बोलते हैं, नहीं यार कोई रॉकेट नहीं है।
Pro.
मैं यहाँ से दस मेगा हर्ट्ज का एनर्जी घुसाता हूँ, तो एनर्जी घुसाएगा तो बहुत मटेरियल को इफेक्ट पड़ेगा, इसकी तो फट जाएगी मटेरियल की, समझे। तो वो जो एरिया है जहां तक मटेरियल के अंदर वाइब्रेशन अनइवन होगा वो एरिया को नियर जोन बोलते हैं। कौन सा जोन बोलते हैं?
Near zone.
near zone.
Near zone. और वो नियर जोन में समझो यहाँ पे कोई डिसकंटिन्यूटी है तो शायद यहाँ पे बहुत वाइब्रेट होके आएगा, तो हमारे स्क्रीन जो है शायद ऐसा ऐसे स्टार्टिंग में दिखाते हैं, पता है ना, लोगों ने देखा है ना, मैंने समझाया था सब स्टार्टिंग में, ऐसा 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 होता है, इतना बड़ा होता है, क्यों ऐसा सीधा नहीं होता है, ऐसा क्यों होता है?
हाँ सर इसमें
ये नियर जोन की वजह से होता है। चलो ठीक है, हमें आगे बढ़ते हैं। ओके, नियर जोन ये हो गया, नियर फील्ड हो गया। इसके बाद का जो फील्ड है वो फेयर फील्ड है। और फेयर फील्ड में जैसे हम जाते जाएंगे वहां पे एनर्जी थोड़ा अच्छे कम तो होता ही जाएगा, लेकिन अच्छे से फिर स्प्रेडिंग, अच्छे से मस्त चकाचक हमको आंसर मिलता रहेगा, मतलब एक प्रॉपरली प्रॉपरली स्थायी हो जाएगा धीरे धीरे, समझे आप। लेकिन फटेगी कहाँ पे मटेरियल की?
Near zone.
near zone में
Near zone में। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे पहले पढ़ लेते हैं, फिर कुछ लोग बोलेंगे यहाँ कुछ पढ़ा नहीं। इलेक्ट्रिक लीड है यहाँ पे, बैकिंग मटेरियल है, ये वियर प्लेट है यहाँ पे, ये साउंड फील्ड है, ये जो दिखाया है साउंड फील्ड है, ये येलो येलो कलर का, फिर यहाँ पे येलोइस्ट कम हो गया, देखा आपने, इस साइड में येलो कम हो गया, यहाँ पे येलो ज्यादा हो गया। येलो ज्यादा होना इसका मतलब नियर जोन यहाँ पे ज्यादा है, ठीक है।
ज़्यादा है।
ये नियर फील्ड है, ये फेयर फील्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये पता चला एक नियर जोन है, एक फेयर जोन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखो स्पेसिमेन, कुछ लोग इसको स्पेसिमेन, चलो एक स्पेसिमेन है या तो कोई जॉब है या तो कोई ऑब्जेक्ट है, वो कोई एक मटेरियल है, ठीक है।
मटेरियल
उसमें मैं यहाँ पे एक ट्रांसड्यूसर घुसाता हूँ, लगाता हूँ, तो इसमें से एनर्जी जाना स्टार्ट होगा, राइट। एनर्जी अंदर घुसेगा ना, हम लोग डी बी करते हैं ना, डी बी बढ़ाते हैं, तो डी बी का काम क्या है, डी बी बढ़ाएंगे वोल्टेज बढ़ाएगा, वोल्टेज बढ़ाएगा तो एनर्जी हम और ज्यादा घुसाएंगे, ठीक है।
बढ़ाएंगे।
नया कोई रॉकेट नहीं है। ओके, अभी देखो इतना एरिया जो है यहाँ पे, इतना एरिया के कौन सा है, Near
Near zone.
Near zone
zone का। इसके बाद का एरिया क्या है, फार जोन का।
far zone
मुझे एटेन्यूएशन आपको समझाना है, राइट। तो हमारा फंडा एटेन्यूएशन के ऊपर है, तो वो मुझे समझाना है। वो समझाने के लिए मुझे ये फंडा आपको समझाना पड़ेगा।
ओके, अभी हम आगे बढ़ते हैं। For the given size of transducer, given size of transducer मतलब जो भी एक साइज का दो मेगाहर्ट्ज का लो, चार मेगाहर्ट्ज का लो, आठ मेगाहर्ट्ज का लो, जो भी लो, ठीक है, कोई एक साइज फिक्स है, तो high frequency transducer produce narrowest sound beam than lowest frequency transducer. इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरा फ्रीक्वेंसी हाई रहेगा तो मेरा थीटा कम रहेगा, क्योंकि नैरोएस्ट बोला है ना, नैरो मतलब छोटा, पतला, सांकड़ा, पतला।
कम होगा।
मेरा फ्रीक्वेंसी हाई है, अगर मेरा फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो इसका मतलब मैं यहाँ पे ये थियोरेटिकल ये छोटे से लाइन में समझा दिया, ये पूरा लाइन लिखा है ना उसको इतने में समझा दिया, नया कोई रॉकेट नहीं है।
तो थीटा
अगर मेरा high frequency transducer produce narrow sound beam, narrow मतलब पतला, पतला मतलब उसका एंगल कम है, तो अगर पतला होगा तो शायद वो कम जाएगा, ऐसा ज्यादा बीम स्प्रेड नहीं होगा, राइट। तो हाई फ्रीक्वेंसी होगा तो तो हाई फ्रीक्वेंसी, तो अगर फ्रीक्वेंसी इसका मतलब हाई हुआ तो तो मेरा बीम स्प्रेड कम होगा, राइट, और फ्रीक्वेंसी मेरा लो होगा तो बीम स्प्रेड हाई होगा।
तो थीटा बढ़ेगा।
सिंपल सी बात है, ठीक है। High frequency transducer produce a narrow sound beam than low frequency transducer. So low frequency beam spread higher the higher and high frequency beam spread low. Beam spread low, beam spread मतलब थीटा, ठीक है, बीम स्प्रेड मतलब थीटा है, ठीक है।
थीटा थीटा
आगे बढ़ते हैं। The purpose of illustration, मतलब यहाँ पे जो एग्जांपल दिखाया गया है उसका purpose, ultrasound can be viewed narrow cone shaped and beam which divided in two zone. तो यहाँ पे मैं दो जोन में डिवाइड करेगा उसको, एक है नियर जोन, एक है far zone. The intensity of near zone varies irregularly due to the sound wave interaction close to the transducer. देखो क्या लिखा है, the intensity, intensity मतलब एनर्जी समझो, intensity in near zone, near zone के अंदर varies irregularly due to the sound wave interaction, मतलब इरेगुलरली, वहां पे कुछ डांगड़ धाड़ा नहीं होगा, ये एरिया में बराबर एनर्जी इंटेंसिटी वेरीज होगा, अनइवन होगा, उसमें प्रॉपर नहीं होगा। और प्रॉपर नहीं होगा तो समझो इतने एरिया में कोई ऐसा कोई पोरोसिटी या पिन होल है तो हम लोगों को शायद पता ना भी चले, शायद पता ना भी चले, क्योंकि मेरा जो स्क्रीन है वो ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे आएगा तो शायद यहाँ पे कोई एक डिसकंटिन्यूटी था वो उसके पीछे घुस जाए, बंद दब जाएगा, राइट।
हाँ भी चले
ऐसा भी हो सकता है, मिलेगा भी नहीं, ऐसा भी हो सकता है। रस वेरी गुड। देखो तो this prevents the reliability detection of discontinuity close to the surface. देखो क्या लिखा, this prevents reliable detection of discontinuity close to the surface. तो क्लोज टू the surface के अंदर मैं आपको ये बोलूं, ये कितना एम एम का है, बीस एम एम का है, ठीक है, ये बीस एम एम का है। यहाँ पे मैं ऐसा ट्रांसड्यूसर अभी घुसाएगा, कहाँ गया, हाँ यहाँ पे है, यहाँ पे मैंने ऐसा घुसाया। अभी क्या होगा, ये एरिया है ना, ये एरिया छोटा सा दो तीन एम एम पाँच छः एम एम शायद शायद वहां पे कोई डिसकंटिन्यूटी होगा। Prevent the reliability detection discontinuity close to the surface, तो नियर टू the surface कोई डिसकंटिन्यूटी होगा, वो मुझे मशीन में नहीं दिखाएगा।
नहीं दिखाई
समझे कि नहीं समझे?
समझ गए।
ऐसा होगा। ओके, फार जोन, अभी फार जोन की बात करते हैं, फाड़ देते हैं फार जोन में, ठीक है। The intensity energy decrease steadily due to the both attenuation and beam spread. तो इसमें एटेन्यूएशन अच्छा सा होगा लेकिन बीम स्प्रेड होगा, ठीक है, लेकिन डिक्रीज होता जाएगा। अभी यहाँ पे नया वर्ड आया एटेन्यूएशन, तो वही तो चैप्टर है, वही तो मुझे समझाना है आपको, ठीक है। The intensity at a point Y, देखो अभी मैं ये लिखा हुआ खाली समझा देता हूँ, पढ़ता नहीं हूँ, नया कोई रॉकेट नहीं है, सिंपल। देखो यहाँ पे, यहाँ से कोई एनर्जी आया, यहाँ से आया, ऐसे ऐसे जा रहा है, ठीक है, यहाँ से फिर राउंड शायद, या या तो यहाँ पे तो अभी रिसीवर है तो ये रिसीव कर लेगा, ठीक है। यहाँ पे रिसीवर है, दो होता है ना, pulse echo and through transmission, ये थ्रू ट्रांसमिशन है। थ्रू ट्रांसमिशन मतलब एक इको फेंकेगा, एक इको पकड़ेगा।
पकड़ेगा।
और पल्स पल्स ट्रांसड्यूसर में क्या होता है, पल्स इको में, पल्स ट्रांसड्यूसर में कि एक ही भाई साहब रहेगा, ये है ही नहीं, ये फेंकेगा वही वो पकड़ेगा, ठीक है, समझे कि नहीं समझे?
कोई फेंकता वही पकड़ेगा बाबू।
आ, इसको यू टिक टकाटक हो गया। <laughs> RT में इसको प्रॉब्लम होता है, यहाँ पे अभी बोलने के टाइम RT में lack of fusion lack of penetration में कांड करता है। <laughs> चलो अच्छी बात है, आप समझ जाएंगे धीरे धीरे। Lack of fusion lack of penetration में कल समझाया ना, वापस एक बार तुमको करवाएगा तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है, don't worry. बाकी पिन होल पोरोसिटी ये सब तो पता चल गया ना। चलो ठीक है, आज तो UT का है, UT का कर लेते हैं, ठीक है। फेयर जोन कहाँ पहुंचे थे? हाँ लिखा हुआ। अभी देखो यहां से मैं ऐसा बोलता जा रहा हूं कि इंटेंसिटी कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, ठीक है। समझो यहाँ पे x के पास इंटेंसिटी I one है, y के पास I one होगा, है
I one I two
I
I to, क्योंकि यहाँ पे शायद पचास हो तो यहाँ पे पहुंचते पहुंचते शायद पैंतालीस भी हो जाए, शायद चालीस भी हो जाए, तो वहां पे आई टू होगा समझो। तो I one all time ज्यादा होगा कि कम होगा?
I one sir ज्यादा होगा।
I one ज़्यादा
I one ज्यादा होगा मेरे भाई, आई टू ऑल टाइम कम होगा,
आई टू से
होगा।
नया कोई रॉकेट नहीं है। और वो जो कम हुआ, वो जो कम हुआ उसी को बोलते हैं एटेन्यूएशन। समझे कि नहीं समझे? इसी को बोलते हैं एटेन्यूएशन।
अटेन्यूएशन
मतलब कुछ तो कम हुआ होगा ना, कि नहीं हुआ होगा?
नहीं हुआ।
समझो यहां से पचास है, यहां पे x के पास पचास इंटेंसिटी है, यहां पे पहुंचते पहुंचते वो इंटेंसिटी पैंतालीस हो गया, तो एटेन्यूएशन कितना हुआ?
five five
पांच। सिंपल सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे यही लिखा, the intensity at the point y is above less than the x, attenuation of the term used describe this condition of energy loss. Energy loss ही है। Okay, attenuation mean the process of Lessening the amount, मतलब जो कम होता है वो अमाउंट है। Primary reason for attenuation absorption and scattering of the ultrasonic energy. और ये क्या है? ये एनर्जी का लॉस है। एनर्जी का लॉस क्या है? एब्जॉर्प्शन। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं न्यूटन के लॉ में, यहां से मैं एक कोई एक बॉम्ब फोड़ता हूं, बॉम्ब तो नहीं फोड़ता हूं, बॉल फेंकता हूं, तो क्या होगा, वो जितना एनर्जी से फेंका वो इतना ही एनर्जी से नहीं, थोड़ा कम लेकिन जाएगा। फिर धीरे धीरे कम होते कम होते कम होते कम होते फिर एक टाइम आएगा सब लोग एक साथ में एकदम बीच में हो जाएंगे, राइट। तो ऐसा क्यों हुआ? तो एब्जॉर्प्शन हुआ। एब्जॉर्प्शन करेगा ना कुछ चीज, तो वो एब्जॉर्प्शन करने के चक्कर में वो जो एनर्जी का लॉस हुआ उसी को बोलते हैं एटेन्यूएशन। <clears throat> अभी चलो मैं आपको एक ये थोड़ा आपको ये आपको नहीं पढ़ना है अभी, ठीक है। चलो आपको मैं अभी ये एक एग्जांपल देता हूं तो आप समझो। ये यहाँ से बीम स्प्रेड हो रहा है, ये थीटा है यहाँ पे, ये ट्रांसड्यूसर है, ये इसको स्पेसिमेन बोलो या फिर ऑब्जेक्ट बोलो या जॉब बोलो, जो भी बोलो, ये नियर जोन आपको फाइंड करना, कितना नियर जोन है वो फाइंड करना है। नीचे है फेयर जोन है, वो <coughs> फेयर जोन आप फाइंड करो, और ऊपर से डायामीटर डी है। ओके, अभी मैं आपको ये बोलूं sine theta is equal to one point twenty two lambda by D, तो ये थीटा का ये नियर जोन फाइंड करने का तरीका है और ये बीम स्प्रेड फाइंड करने का तरीका है। Okay, lambda is equal to V by F, ये तो आपको पता ही है, पहले से पहले से पता ही है ना।
हाँ।
We fix होता है, फ्रीक्वेंसी का कितना प्रो आप ट्रांसड्यूसर लेंगे उसके ऊपर है। ये ट्रांसड्यूसर जो है कितना मेगाहर्ट्ज का लेंगे वो आपको लिखना है, ठीक है। N is equal to near zone is equal to D square by four lambda. तो ये फंडा सिंपल है, इससे आपको कैलकुलेट करना है। मैं आपको वैल्यू दे देता हूँ, एक में डायमीटर दस देता हूँ, उसका फ्रीक्वेंसी चार देता हूँ, एक में चौबीस देता हूँ, एक में फ्रीक्वेंसी चार देता हूँ, एक में डायमीटर दस देता हूँ। डायमीटर किसका है?
ओ ट्रांसड्यूसर।
ट्रांसड्यूसर का, ठीक है। फ्रीक्वेंसी दो देता हूँ और यहाँ पे एक में चौबीस देता हूँ, एक में फ्रीक्वेंसी दो देता हूँ। तो आप फाइंड करो लैम्बडा वहाँ पे क्या है, लैम्बडा है वो वेवलेंथ है, फ्रीक्वेंसी एफ है, वेलोसिटी वेलोसिटी we है। मैं अभी नॉर्मल प्रॉप के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, या तो टी आर प्रॉप के लिए, उसमें हमारा फिक्स रहता है nine five nine two zero metre per second, ठीक है। तो ये फाइंड करो, एन है उसमें नियर जोन है और नियर जोन का लेंथ है, डी डायमीटर ऑफ प्रॉब है। तो मुझे आप थीटा फाइंड करके दो, यहाँ पे थीटा फाइंड करके दो और ये नियर जोन फाइंड करके दो, ठीक है। ये दो चीज मुझे फाइंड करके दो, थीटा एंड नियर जोन, दो चीज फाइंड करके दो। तब तक मैं वीडियो को पुश कर देता हूं, ठीक है।
चलो ठीक है, अभी स्टार्ट करते हैं आंसर के बारे में। सबको इसका आंसर मिला होगा। देखो डायमीटर दस है, डायमीटर दस है, फ्रीक्वेंसी चार है, तो थीटा आपको मिला दस पॉइंट थर्टी सिक्स डिग्री, ठीक है।
चार
ओके, नियर जोन उसमें मिला सोलह पॉइंट एटी नाइन एम एम, ठीक है।
eighty nine
अभी ये चौबीस, डायमीटर चौबीस है और फ्रीक्वेंसी सेम रखा मैंने, चार ही फ्रीक्वेंसी फोर मेगाहर्ट्ज ही रखा, तो theta is equal to four point three zero और यहाँ पे एन जो है वो आया है आपका ninety seven point twenty nine, यहाँ पे थीटा है twenty one point forty seven मिला, नियर जोन आपको eight point forty four M M मिला और यहाँ पे थीटा आपको लास्ट में ये चारों का चार। तो एक कंक्लूजन है क्या? कंक्लूजन ये है कि देखो यहाँ पे अभी डायामीटर की मैं बात करता हूँ, ये डायामीटर की मैं बात करता हूँ, ये डायामीटर की बात करता हूँ और ये नियर जोन की बात करता हूँ। देखो डायामीटर दोनों का सेम है कि अलग है? अलग है ना, एक का दस है, एक का चौबीस है, फ्रीक्वेंसी सेम रखा मैंने, डायामीटर छोटा है एक का बड़ा रखा, फ्रीक्वेंसी सेम रखा, तब मुझे नियर जोन एक का कम मिला, एक का ज्यादा मिला।
ज़्यादा मिला
इसका मतलब ये हुआ कि सेम फिक्स फ्रीक्वेंसी होगा, डायामीटर अगर मेरा छोटा है तो नियर जोन छोटा मिला, डायामीटर बड़ा है तो नियर जोन बड़ा मिला।
तो नियर जोन छोटा होगा तो नियर बड़ा मिला,
तो यहां पे देखो डायामीटर मेरा बड़ा है तो नियर जोन मुझे बड़ा मिला, डायामीटर छोटा है तो नियर जोन छोटा मिला, ठीक है।
नियर छोटा मिला
वहां पे थीटा की बात करते हैं तो डायामीटर छोटा है तो थीटा मुझे दस पॉइंट थर्टी सिक्स दस पॉइंट थर्टी सिक्स डिग्री मिला, डायामीटर थोड़ा बढ़ाया तो थीटा और कम हुआ, थीटा और कम हुआ ना। तो इसका मतलब यहाँ पे देखो डायामीटर मैंने बढ़ाया तो थीटा मुझे कम मिला, डायामीटर कम हुआ तो थीटा ज्यादा मिला।
तो थीटा कम थीटा ज़्यादा मिला
ये कंक्लूजन है, बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है। आपको क्वेश्चन सीधा ही लेवल थ्री में पूछ देंगे कि भाई मेरा अगर डायमीटर बढ़ जाता है तो मेरा नियर जोन में क्या इफेक्ट पड़ता है।
बढ़ेगा,
तो आपको यहाँ पे ये सब चीज कंक्लूजन रट्टा मार लो, इतना कुछ भी समझ में नहीं आता है ना, तो ये इतना चीज कंक्लूजन जो है ना उसका रट्टा मार लो कि डायमीटर बढ़ेगा नियर जोन बढ़ेगा, डायमीटर कम होगा नियर जोन कम होगा, डायमीटर बढ़ेगा तो थीटा कम होगा, थीटा मतलब beam spread, beam spread कम होगा, डायमीटर कम होगा तो थीटा मेरा बढ़ेगा।
बढ़ेगा, नियर जोन कम होगा, थीटा कम होगा, तो थीटा ज़्यादा होगा, बढ़ेगा,
समझ में आया ये कंक्लूजन? अभी देखो, अभी मैं इसकी बात करता हूं, यहां पे मैंने डायमीटर दस रखा, यहां पे चौबीस रखा, यहां पे मैं फ्रीक्वेंसी कम कर दिया, ठीक है। तो देखो अभी मैं इसका कंपैरिजन करता हूं, ये वन नंबर का कंपैरिजन है और ये मैं थ्री नंबर का कंपैरिजन है। देखो दोनों में डायमीटर मैंने दस ही रखा है, लेकिन फ्रीक्वेंसी एक में चार मेगाहर्ट्ज रखा, एक में दो मेगाहर्ट्ज रखा, तो क्या फर्क पड़ा इसमें? तो यहां पे मैंने लिखा है फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाया, चार में से दो किया, तो यहां पे थीटा क्या हुआ, थीटा यहां पे ज्यादा हुआ ना, डायमीटर सॉरी ये फ्रीक्वेंसी मैंने कम किया
फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो थीटा कम होगा,
तो बढ़ेगा थीटा,
तो डाय ये मेरा थीटा बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा बढ़ाया तो फिर थीटा कम हुआ, फ्रीक्वेंसी कम किया तो थीटा बढ़ाया, वैसे ही फ्रीक्वेंसी बढ़ाया तो नियर जोन बढ़ा और फ्रीक्वेंसी कम किया तो नियर जोन कम हुआ।
बढ़ेगा तो थीटा कम, नियर जोन बढ़ा, कम कम हुआ।
तो ये कंक्लूजन है, ये आपको रट्टा ही मार लेना है, ये कंक्लूजन आपको समझ ही लेना है, क्योंकि ये कंक्लूजन के ऊपर आप बहुत कंफ्यूज होंगे। इससे करीबन तीन से चार क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। कितना क्वेश्चन? तीन से चार।
तीन से चार
तो ये आपको समझ में आ गया, ठीक है, सिंपल सा बात है, नया कोई रॉकेट नहीं है। अभी आगे बढ़ते हैं। ओके, एटेन्यूएशन, देखो नियर जोन का पता चल गया कि नियर जोन कैसे फाइंड करना है। नियर जोन है is equal to D square by four lambda से फाइंड करना है। डी आपको ऑल टाइम पता ही होगा, डी क्यों पता होगा आपको?
दिया रहेगा,
डी जो है डायमीटर आपको कितना है वो तो प्रोब के ऊपर ही लिखा होगा, ट्रांसड्यूसर के ऊपर ही लिखा होगा। तो डी आपको पता है, लैम्बडा पता होगा, क्योंकि lambda is equal to V by F है। वी आपका फिक्स है फाइव नाइन टू जीरो और एफ ही फिक्स है, क्योंकि कौन सा फ्रीक्वेंसी का प्रोब लेंगे वो भी आपको पता तो चल ही जाएगा ना। तो लैम्बडा पता, डी पता है, लैम्बडा पता है, तो नियर जोन मिल जाएगा, सिंपल सी मिल जाएगा यार, नया कोई रॉकेट नहीं है। नियर जोन मिल गया, उसके बाद अगर लैम्बडा आपको पता है, डी पता है, तो थीटा भी मिल जाएगा साइंटिफिक कैल्सी यूज करने का। तो ऐसा ही सिंपल है। तो बीम स्प्रेड थियरी यहाँ पे क्लियर होता है, नया कोई रॉकेट नहीं है भाई। बीम स्प्रेड कैसे होगा वो फाइंड करने के लिए ये आपको पता होना चाहिए। लैम्बडा वहां पे we by F लेना है और वी तो फिक्स, सभी मटेरियल के लिए we fix रहता है। तो ये मैं आपको समझाता हूं। देखो कोई भी मटेरियल हो, एयर है तो उसका वी इतना है, वाटर है उसका वी इतना है, एल्यूमिनियम है उसका वी इतना है, और स्टील है उसका वी इतना है, वी तो फिक्स रहता है।
ये इतना वेलोसिटी
वेलोसिटी
और आपको फ्रीक्वेंसी भी पता रहेगा ना, फ्रीक्वेंसी कैसे पता चलेगा?
तो ओके।
तो
क्योंकि वो प्रोब के ऊपर ही लिखा है कि दो मेगाहर्ट्ज का है, चार मेगाहर्ट्ज का, आठ का, दस का, पच्चीस, जो भी है what ever, समझे? नया कोई रॉकेट नहीं है, आपको ये मिल जाएगा। तो सिंपल हम आगे बढ़ते हैं। Attenuation is a different, attenuation is a different in a different material. देखो एटेन्यूएशन मतलब अलग अलग मटेरियल में डिफरेंट डिफरेंट होने वाला है एटेन्यूएशन। एटेन्यूएशन है क्या पहले तो?
ये तो उसका लॉस
एनर्जी लॉस। तो कार्बन स्टील में अलग एनर्जी लॉस ज्यादा होगा, डेंसिटी जिसका ज्यादा है उसमें शायद ज्यादा होगा, डेंसिटी जिसमें कम है उसमें शायद कम होगा, कि नहीं होगा?
होगा
कम होगा।
मे भी हो सकता है, पता नहीं है, ये
नहीं सर,
नहीं हो ही जाए
हम कैलकुलेट करेंगे तो पता चल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Attenuation is a different in different material. Okay, तो इसके साथ हम कोरिलेट करना चाहते हैं depending on the absorption and scattering of the sound energy. तो जिसका डेंसिटी ज्यादा है उसमें एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा, होगा कि नहीं होगा? टंगस्टन इंक्लूजन व्हाइट क्यों दिखता है? क्योंकि वो डेंसिटी ज्यादा है उसका, वहां पे एक्सरे का एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा।
ज़्यादा होगा।
समझे कि नहीं समझे? वैसा ही फंडा यहाँ पे है, नया कोई रॉकेट नहीं है। तो यहाँ पे लिखा depending on the absorption and scattering of the sound energy. Another phenomena, दूसरे फिनोमिना से बात करते हैं तो एक Acoustic Impedance से बात करते हैं। तो Acoustic Impedance है क्या? तो वेलोसिटी जो है वो और उसका डेंसिटी, एयर का डेंसिटी अप्रोक्सीमेटली नियर जीरो है, मैं आपको कल ही समझाया था, याद है ना? ओके, वाटर का डेंसिटी one है, एल्यूमिनियम का density, जोर से बोलो भाई, स्टील का,
One two point seven one
Seven point eight
eight point seven point eight
very good. देखो तो ये डेंसिटी हो गया, ये वेलोसिटी हो गया, तो acoustic impedance is equal to velocity into density, नया कुछ भी नहीं है।
then
अगर मैं यहाँ के Acoustic Impedance को मैं रो बोलूं, सॉरी जेड बोलूं, ठीक है, यहाँ पे जेड बोलूं, तो Z is equal to velocity into density, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है।
into density.
Z is equal to, हो गया ये फंडा, समझ में आया? नया कुछ रॉकेट नहीं है। डेंसिटी और वेलोसिटी का दोनों को क्रॉस करना है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो आपको मिलेगा Acoustic Impedance. एक का करके दिखाओ, इसका मुझे करके दिखाओ, इसका तो सेम ही बनेगा ना, इंटू वन करना है तो इसका सेम बनेगा, राइट। अभी यहाँ पे पांच की जगह छह कर दिया तो एक पॉइंट इस साइड गया, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है, एक पॉइंट इस साइड गया। चलो इसका मुझे करके दो, two point seventy one into six point thirty five, ठीक है, करो करो। अरे यार कंप्यूटर आजकल तो आ गया है, मोबाइल, स्मार्ट मोबाइल, खट से करने का, नया कुछ रॉकेट नहीं है। Two point seventy one into six point thirty five is equal to one point seventy two into ten raise to six, ठीक है, ये मिलेगा, नया कुछ रॉकेट नहीं है। तो चलिए और आगे बढ़ते हैं। अभी देखो, अभी मैं दूसरा फंडा आपको समझाता हूं। एक स्टील टू स्टील के अंदर अगर हम लोग ट्रांसमिट करेंगे, समझो ये पूरा का पूरा स्टील है, ठीक है, ये पूरा का पूरा स्टील है, यहां से मैंने ऐसा रखा, ठीक है, प्रोब, तो यहां पे एनर्जी लॉस होगा, शायद कम लॉस हो, शायद कम लॉस हो, शायद ना भी हो, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि Acoustic Impedance उसका सेम है ना, स्टील का Acoustic Impedance सेम है, डेंसिटी सबका सेम है। हाँ, पानी से स्टील में जाओगे तो लोचा हो सकता है, ऑयल से पानी में जाओगे तो लोचा हो सकता है। अगर Acoustic Impedance है वो अलग होगा तो वहां पे एनर्जी लॉस आपका ज्यादा होगा, समझे। तो यहाँ पे अगर मैं ये बोलूँ तो वन जेम वन ही होगा, शायद यहाँ पे आप कैलकुलेट करोगे तो वन जेम वन ही होगा, शायद आपको वहाँ पे कम हो। अभी I two divide by I one is equal to क्या है, तो attenuation is defined, attenuation is defined, तो लॉस ऑफ एनर्जी, ये तो हमने समझा, loss of energy per unit of distance. Unit of distance मतलब जो डिस्टेंस हमने काटा है शायद यहाँ पे हमने काटा था डिस्टेंस, कहाँ पे, हाँ यहाँ पे समझो ये वन मीटर है एग्जाम्पल के तौर पे, तो जितना डिस्टेंस काटा है उतना यूनिट होगा उसका, यूनिट पर डिस्टेंस होगा, यूनिट पर डिस्टेंस मतलब समझो यहाँ पे I one और यहाँ पे आई टू है, तो एक मीटर के अंदर हो काटा उसने तो पर मीटर होगा। सेंटीमीटर में इतना डिस्टेंस हमने मेजर किया है सेंटीमीटर में, तो पर सेंटीमीटर होगा, नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। ओके, आई टू एक नया है, आई आई टू यहाँ पे लिखा हुआ है, ये तो मैं क्यों लिखूं, चलो यहाँ पे दिखा देता हूँ। I two divide by I one is equal to e raise to two into alpha, जो अल्फा है वो एटेन्यूएशन कांस्टेंट है, और I I two divide by I one ratio of intensity of two point unit distance apart, दो पॉइंट के बीच में जो डिस्टेंस काटा है वो उसके बारे में डिस्कस है, नया कोई रॉकेट नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी देखो reflection factor, reflection factor R is equal to नया जो रूल्स है Z one minus Z two divide by Z one plus Z two. समझो यहाँ पे एक पानी है, ये ये पूरा पानी से भरा हुआ है, ठीक है, इसके अंदर एक स्टील मैंने घुसा दिया है इसके अंदर, उसका मुझे चेक करना है अल्ट्रासोनिक testing से UT UT करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं ट्रांसड्यूसर रखेगा या प्रोब रखेगा, ठीक है, तो यहाँ से एनर्जी जाएगा, ये ऐसा भी जाएगा, ऐसा भी जाएगा, ऐसा भी जाएगा, लेकिन कुछ सीधा भी जाएगा ना, है ना। तो ये समझो कुछ सीधा गया, तो यहाँ पे देखो ज्यादा एनर्जी मैंने दिखाया, यहाँ पे कम एरो हो गया, देखा आपने। तो ऐसा क्यों हुआ?
पानी में और
क्योंकि एटेन्यूएशन की वजह से ऐसा हुआ। Acoustic Impedance दोनों का अलग अलग है ना, तो इसी की वजह से हुआ। तो Z one minus Z two divide by Z one plus Z two उसका स्क्वायर, ऐसा करके अगर हम लोग मेजर करेंगे तो करो, attenuation constant is equal to Z one minus Z two divide by Z one plus Z two इसका स्क्वायर। तो Z one कितना है, Z one मतलब ये हम ले लेते हैं, हम लोग दो चीज ले लेते हैं, एक पानी लेते हैं, वाटर था ना वहां पे, और एक स्टील था, राइट, वाटर था और स्टील था, तो इसका point one four one nine, उसका four point five six six six, दोनों का वो उड़ा देते हैं, तो फोर, ठीक हो, फोर पॉइंट फिफ्टी सिक्स, इसका फोटो खींच लो भाई। तो कितना आया,
थर्टी
कितना आया, अट्ठासी परसेंट रिफ्लेक्शन आया इसका, ठीक है कि नहीं आया? यहाँ पे है ना वाटर इतना है तो वन पॉइंट फोर फाइव, ये इसको यहाँ पे डाला है आपने, फोर पॉइंट फिफ्टी सिक्स को यहाँ पे डाला है तो इसका स्क्वायर करने का, इसका प्लस करके स्क्वायर करो, इसका स्क्वायर करो, तो अट्ठासी परसेंट आया भाई, बराबर कि नहीं बराबर है?
स्टील हम्म बराबर हो जाएगा।
आपको कितना आया? उतना ही आया।
हाँ बराबर।
चलो, इसका मतलब अट्ठासी परसेंट रिफ्लेक्शन हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि मैंने यहाँ से सौ एनर्जी डाला, लेकिन यहाँ पे ही अट्ठासी परसेंट रिफ्लेक्शन हो गया, मतलब एनर्जी लॉस हुआ। तो इसके अंदर कितना पहुंचा?
बारह परसेंट। बारह परसेंट।
बारह परसेंट ही पहुंचा, राइट और रॉन्ग?
राइट।
ये बहुत कचरा चीज है। इसका मतलब ये हुआ कि हम लोगों को reflection factor R is equal to Z one minus Z two divide by Z one plus Z two. तो ये जेड वन में इसके लिए समझा रहा है, जेड वन जेड क्या है? Acoustic Impedance, ठीक है, ऐसा ही डाला है ना यहाँ पे देखो।
Zero point one four.
तो यहाँ पे रिफ्लेक्शन फैक्टर का थियोरी खत्म होता है। अभी हम लोग रेजोनेंस स्टार्ट करेंगे, ठीक है, नया कुछ रॉकेट नहीं है। Resonance can be defined as a characteristic of the vibrating body of resonate और vibrate the sympathy with the vibration source. इसका मतलब क्या हुआ? अभी तक हम Attenuation के बारे में समझा, एनर्जी लॉस के बारे में समझा। हम लोग यहाँ पे घुसा रहे थे हंड्रेड परसेंट एनर्जी, लेकिन साला यार बीच में ही अट्ठासी परसेंट तो लॉस हो गया हमारा पानी में ही, ठीक है, और बारह परसेंट ही अंदर घुसा, तो हमें वो जो बारह परसेंट वो गया अंदर, उसको रिटर्न आएगा उसी का काम से पता चलेगा ना, लेकिन और कम जाएगा, कुछ जाएगा ही नहीं, तो फिर हम लोग बोलेंगे हाँ सब सब ओके, सब बराबर है, घंटा बराबर है, कुछ तो गया ही तो है ही नहीं, और रिटर्न ही नहीं आएगा तो सब डिसकंटिन्यूटी थोड़ी।
Loss हो गया।
तो हम लोग और एक नया थ्योरी समझ लेते हैं, रेजोनेंस। रेजोनेंस क्या है? जितना डालोगे उतना रिटर्न पाओगे, उसको बोलते हैं रेजोनेंस।
रिटर्न होगा। रेजोनेंस।
जितना डालोगे उतना ही रिटर्न आना चाहिए, उसको बोलते हैं रेजोनेंस, ठीक है। तो अभी थोड़ा बहुत समझ लेते हैं। ओके, तो ये क्या है? Resonance can be defined as the characteristic of vibrating body of resonate or vibrate in sympathy.
define.
Sympathy का मतलब क्या हुआ? सिंपथी, सिंपथी का मतलब हुआ कि सेम सेम जैसा, कॉमन जैसा, मैं सौ डालेगा तो सौ आना चाहिए, पचास डालेगा तो पचास आना चाहिए, सिंपथी जैसा हो जाएगा विद the vibrating source. किसके साथ? Vibrating source. समझो मैं यहां से प्रोब घुसाएगा,
इधर सर ऊपर काफी
हाँ यहां से मैंने प्रोब घुसाए रखेगा, यहां से जितना एनर्जी घुसेगा, ठीक है, यहां से जितना एनर्जी जाएगा अंदर, यहां से उतना ही एनर्जी मुझे रिटर्न मिलेगा, उसको बोलते हैं रेजोनेंस।
वापस रिटर्न आएगा।
उतना ही मिला तो तो वैसा मिलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें और फॉर्मूला के ऊपर जाना पड़ेगा ना, और फॉर्मूला ऐसा दिखाएंगे ताकि जिसमें उसमें फॉर्मूला दिखाया था ना कि Z one minus Z two divide by Z one plus Z two all square ऐसा, तो इसमें ऐसा नया फॉर्मूला फाइंड करना पड़ेगा, तो वो देख लेते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं एक ट्रांसड्यूसर लगा रहा हूँ, यहाँ से मैंने समझो ऐसा ऐसा करके कोई घुसाया तो यहाँ पे इतना ही रिटर्न आया, तो हमको पता चल गया ये स्टैंडिंग वेव्स है, ये कपलांट लगाया हुआ है, और is shown below the resonant condition will exist any time continuous longitudinal wave is introduced into the specimen and reflect in in phase with the incoming waves. तो मतलब जितना इन फेज में जितना इनकमिंग वेव्स आता है वही दिखाया गया है। Resonance will occur will occur देखो अभी बहुत important topic, resonance will occur only when the thickness of specimen, देखो resonance will only occur when the thickness of specimen equal to half wavelength, मतलब thickness of specimen lambda by two, यही हुआ ना, है ना, यही बोल रहा है ना वो वो लाइन वो यही बोल रहा है ना, यहाँ कोई रॉकेट नहीं है।
Two. हाँ, lambda by lambda by two.
तो अभी मैं इसको फॉर्मूला के स्टार्ट करता हूं, लेकिन लैम्बडा हमको पता है, lambda is equal to V by F है ना, lambda is equal to V by F.
T by T F. हाँ।
तो अभी मैं ये लैम्बडा की जगह we by F रखूं, we by F पूरा डिवाइड बाय टू, ऐसा ही है ना, तो एफ उसका नीचे जाएगा तो we by two F हो गया ना।
F two two F
तो अभी मैं यहां से यहां पे जाऊं तो ए एफ को वहां पे घुसा देता हूं, टी को इस साइड ले लेता हूं, तो क्या होगा, पहले तो है क्या, पहले T is equal to V by two F है, so F is equal to V by two T हो गया ना।
two F two T two T
ये नया फंडा आ गया हमारे पास। तो देखो अभी नया कोई रॉकेट नहीं है, यहाँ पे thickness of the specimen equal to the wavelength, ये सब चीज लिखा हुआ है, यहाँ नया कोई रॉकेट नहीं है, ठीक है। अभी the fundamental frequency and multiple called harmony, इसको हार्मोनी बोलते हैं, ठीक है। The harmony जो है ना वो क्या है, समझो एक मेगाहर्ट्ज का फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में डालेगा तो थिकनेस is equal to एक है तो लैम्बडा बाई टू था, लेकिन लैम्बडा यहाँ पे वो बोल रहा है वन फ्रीक्वेंसी में डालेगा तो यहाँ पे वन बाई टू हो गया ना,
आधा आधा हो जाएगा।
आधा हो गया ना, तो हाफ टी हो गया, राइट। हाफ वेव लैम्बडा यहाँ पे वेवलेंथ तो है ही, वेवलेंथ डिवाइड बाई टू तो है ही, one by two into lambda, तो ये हो गया, तो थिकनेस ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे अगर दो मेगाहर्ट्ज का हार्मोनी में करता हूँ, दो मेगाहर्ट्ज घुसाता हूँ, पहले मैंने क्या घुसाया, एक ही घुसाया, एक रिटर्न आया, अभी दो में घुसाता हूँ तो दो घुसाएगा तो थिकनेस वन वेवलेंथ हो जाएगा, क्योंकि thickness is equal to lambda by two, लेकिन यहाँ पे मैं दो फ्रीक्वेंसी घुसा रहा हूं तो दो दो निकल जाएगा, तो T is equal to lambda ही हो गया ना, thickness is equal to lambda हो गया, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं तीन घुसाता हूं तो One by one, one into वो हो गया, नया कुछ रॉकेट नहीं है।
one का
आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे मैं जो हमने हम ये फाइंड किया ना, F is equal to V by two T, वो इन लोगों ने यहाँ पे डायरेक्ट लिख लिया है, लेकिन डायरेक्ट कैसे लिखा है वो पता होना चाहिए हमको। T is equal to lambda by two ऐसा बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, रेजोनेंस, रेजोनेंस थिकनेस बोलते हैं। रेजोनेंस थिकनेस ऐसा होगा तभी जाके ये फॉर्मूला सेटिस्फाई होगा, तभी जाके हमको रेजोनेंस मिलने वाला है। क्या मिलने वाला है? रेजोनेंस। रेजोनेंस मतलब क्या, जितना एनर्जी घुसाएगा उतना वापस मिलना चाहिए, वही तो रेजोनेंस है ना, नया कोई रॉकेट नहीं।
हाफ वापस
और ऐसा मिलने के लिए ये सेटिस्फाई होना चाहिए, ऐसा होगा तभी बनेगा। तो लैम्बडा की जगह मैं v by F करता हूं तो v by two F, तो इसका मतलब यह हुआ तो F is equal to V by two T. नया कोई रॉकेट नहीं है, वहां पे समझाया वही है ये, इन लोगों ने ये लेके आए हैं, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे एक प्रोब है, एक ट्रांसड्यूसर है, वो यहाँ पे एक घुसाया, फिर दूसरा यहाँ पे ये समझो यहाँ पे पल्स ट्रांसमीटर होगा तो वो पकड़ लेगा यहाँ पे, ठीक है, जितना डाला उतना वो पकड़ लेगा, तो वो भी वो क्लियर फंडा हो जाएगा। तो नया रॉकेट नहीं है यहाँ पे। और अगर यहाँ पे क्रैक है, समझो कोई डिसकंटिन्यूटी है, तो भी यहाँ पे अगर डालेंगे तो यहाँ पे ये हमको रिटर्न आएगा, तो ये भी हो जाएगा, नया कोई रॉकेट नहीं है। ओके, अभी थोड़ा थ्योरी पढ़ लेते हैं जल्दी जल्दी। अल्ट्रासोनिक, ओ यार ये क्या हो गया, एक मिनट, हाँ भाई, अब ठीक है, अब ठीक है, अब ठीक है ना, okay.
ठीक है।
Ultrasonic unit using the principle resonance were commonly used in thickness measurement and bonded or lamination inspection. देखो ये रेजोनेंस का यूज कहाँ होता है वो भी एक इंपॉर्टेंट है ना। तो मेरे भाई कहाँ पे यूज होता है? Commonly used Thickness measurement का कोई इंस्ट्रूमेंट आपको बनाना है तब जाके ये यूज होगा।
Commonly used.
अगर बॉन्ड कुछ चेक करना है तब, अदरवाइज लेमिनेशन इंस्पेक्शन करना है तब इसका बनाया जाएगा। तो ये सब थ्योरी समझोगे ना तब जाके कोई इंस्ट्रूमेंट बना पाओगे, वरना क्या घंटा हिलाते रह जाओगे, समझे? तो ये सब चीज समझना जरूरी है। Okay, pulse echo unit have been refined to perform the most of the function and instrument are rarely used. अभी पल्स इको में क्या होता था, पल्स इको में क्या होता था, फेंकेगा वही रिटर्न लेगा, ऐसा ही था ना।
Return ले
वो थ्रू ट्रांसमिशन में क्या था, यहां से फेंकेगा वो दूसरा वाला क्या करेगा, रिसीव करेगा, एक ट्रांसमिट करेगा एक रिसीव करेगा, ये था। तो पल्स इको में ये काम का चीज नहीं है, ये काम का चीज है पल्स इको में, ये काम का नहीं है। पल्स इको में ये काम का चीज नहीं है, मतलब रेयरली कभी कभी यूज होता है, ऐसा है। Resonance when occur the material thickness is equal to half wavelength and exactly multiply, half wavelength exactly multiply, तो यही ये समझा रहा है, ठीक है, नया कोई रॉकेट नहीं है। Harmony are exactly multiple fundamental minimum frequency and fundamental resonance frequency in found by F is equal to V by two T. तो यहाँ पे चैप्टर क्लोज होता है। Thank you very much. नया कोई रॉकेट नहीं है, एकदम सिंपल सा है। आप लोगों को और भी चैप्टर ऑलरेडी ये तो मैं समझा चुका हूँ बहुत।